रूस और उक्रेन के बीच हो रहे युद्ध में भारतिये लोग फसे हैं ऐसे में कई वीडियो निकल कर सामने आए हैं और इस वीडियो के जड़िये कहीं सवाल उट रहे हैं उसके बाद अब पटना में भी आक्रोज देखने को मिला है जनदिकार पार्टी जो तमाम मुद्धों को लेकर लगातार बिहार की राजनीत में बनी विड़ाती है खास तोर पे तब जब देश में कहीं भी कोई हिंसा होती है और साथी बिहार में लोगों के खिलाफ सरकार ज हमला बोला है और मुख्यमंत्री नितीश कुमार और केन सरकार से मांग कर रहे हैं कि युक्रेण में जो भारतिये फंसे हुए हैं जिनको पीटा जा रहा उस पर सरकार ध्यान नहीं दे रही है और बिहार में सिर्फ सरकार राजनीत कर यह देखे किस तरीके से उन्होंने मु तब भी भारत अपने देश महीं लोग पा रहा है यह कहीं न कहीं भारत तरकार का नक्रामी तरसाद है जीस तरकार भारत तरकार ने दावा किया है आज में वरीडिया कहा दिक्ता है आपको एक सरफ छात्म इतना दुन से जाते हैं 20,000 भारत किये छात्रों भी भज़े जात्रों कि पूरे भारत भर से लोगों का मांगता कि छात्रों को लड़ाई यूद घिड़ने वाला छात्रों को बापस लिया जाए एक छात्र अस्कोलर्शिप करके पर दे जाते हैं लाखों का रिल लेते हैं और उपर से 80,000 से 1,000 रुपया उनको लाने में खर्च है वो क्या करेंगे बहुत तरह की इस तरह की बात है यही देखकर हम लोगों ने अधर अधर मीए पप्तूयागती के मुझेशा अनुथार हमने भारास सरकार मिज़ने मोदी सरकार का पूस्कार मीता है क्या करना है अगर वीडियो पसंद आई अरुवा बिहार के राजनी और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर लिए ओजे गो घंटी बाग उक्रा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक ख़बर रुवा मुफ्त में मिल जाई अगर वीडियो पत्रकारता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहता ने तो जॉइन बटन दबा दे पेटियम नमबर नोटकली 93868167000 धन्यब